अगर मान लीजिए आप कुछ काम कर रहे हैं, आपने एक फाइल में मान लेते चेंज किया हुआ है और आपको ब्रांच स्विच करनी है एंड आपको वो चेंजेस नहीं ले जाने हैं उस दूसरी ब्रांच में, एंड हो सकता है कि जब स्विच कर रहे हो आप तो एरर आ रही हो, कॉन्फ्लिक्ट्स आ रहे हो बेसिकली। तो आप ये चाह रहे हैं सर कि मैं नई ब्रांच में चला जाऊं और ये जो मेरे लोकल के चेंजेस हैं ये एज इट इज रहे, ठीक है। तो आप एक टेम्पररी लोकेशन में इसको डाल देंगे, फिर स्विच कर लेंगे दूसरी ब्रांच में, देन वापस आएंगे सेम ब्रांच पे एंड जो टेम्पररी लोकेशन है उससे चेंजेस उठा लेंगे। इसको बोलते हैं चेंजेस को स्टैश करना एंड इसको हम कर सकते हैं Git stash command से, जो कि हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं। अभी जो फोटो है हमारी वो ऐसी कुछ है। मान लेते हैं मैं home dot H T M L करके जो फाइल है उसमें कुछ चेंज करता हूँ। मान लेते हैं मैं लिख दिया this is my home page, control X Y से हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अभी तक, ठीक है। तो अगर हम Git स्टेटस करेंगे तो हमें चेंज दिख रहा है कि अनट्रैक्ड है, हमने कमिट नहीं किया है। लेकिन आप चाहते हैं कि आप ब्रांच स्विच करें और ब्रांच स्विच तो करें ही, ये जो home dot H T M L है ये आप नहीं चाहते उसमें, सही बात है। अगर मैं Git ब्रांच करता हूं तो यहाँ पे तीन ब्रांचेस हैं हमारी, contact us, master and support. अभी हम मास्टर के अंदर हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं स्विच करना चाहता हूं सपोर्ट में, लेकिन मैं नहीं चाहता कि जो मैंने चेंजेस किए हैं वो आए, ठीक है। तो क्या कर सकते हैं, हमने देखा है पहले कि अगर मान लीजिए कुछ चेंजेस हैं और मैं स्विच करता हूँ, हो सकता है वो उसके साथ आ जाए, ठीक है, नई ब्रांच में जाए, हो सकता है कोई कॉन्फ्लिक्ट आ जाए, ठीक है। तो बेस्ट तरीका क्या है, बेस्ट तरीका ये है कि उसको आप स्टैश कर लीजिए। स्टैश क्या होता है, जैसे ही आप देखो Git stash चलाते हैं ना, Git stash लिखा हुआ है saved working directory and index state work in progress on master. कहने का मतलब है अगर मैं Git लॉग करता हूँ वन लाइन तो लास्ट कमिट पे मैं आ गया हूँ। ये देखो लास्ट कमिट लिखा हुआ है two F zero and two four zero and two four zero, यानी कि जो मैं काम कर रहा था अब वो लास्ट कमिट पे आ गया है, ठीक है। और अगर मैं Git स्टेटस करूंगा तो देखेगा वर्किंग ट्री क्लीन हो गया है। जो हमने Git stash किया था वो एक मेमोरी में जाके सेव हो गया है, ठीक है। अब आप कुछ भी कर सकते हैं, दूसरी ब्रांच में जाना है दूसरी ब्रांच में चले जाइए, Git स्विच कॉन्टैक्ट अस, तो ब्रांच स्विच कर लिया हमने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो भी आपको काम करना था कॉन्टैक्ट अस में काम कर लीजिए, वापस से मास्टर में आ जाइए, ठीक है। जो आपने स्टैश किए थे चेंजेस वो आप फिर से लाना चाहते हैं तो आप कैसे लाएंगे, ये देखने के लिए कि जो स्टैश हुआ है वो सेव भी हुआ है नहीं, उसके लिए कमांड है Git stash लिस्ट, ठीक है। ये देखिए लिखा रहा है कि एक स्टैश्ड है चेंज हमारा एंड जो स्टैश्ड हुआ है उसका लास्ट कमिट यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। इसका कोई मतलब नहीं है असल में। अच्छा, तो अब मैं मास्टर पे हूँ, Git स्टेटस किया मैंने, मास्टर पे हूँ। मैं क्या चाहता हूँ मैं जो स्टैश्ड चेंजेस हैं उनको वापस लाना चाहता हूँ, तो मैं करूंगा Git stash पॉप, ठीक है। अब देखो वापस से आ गया, समझ रहे हैं, वापस से आ गया है। हम देख भी सकते हैं Git डिफ करके, देखो this is my home page, हमने ये चेंज किया था वो आ गया, ठीक है। ऑब्वियसली अगर आप Git stash लिस्ट करेंगे आप, वो खाली हो गई होगी, ठीक है। चलिए, आप चाहते हैं Git stash करते हैं पहले तो, ठीक है। आप चाहते हैं कि वो खाली ना हो, जो Git stash की लिस्ट है वो खाली ना हो, तो उसका भी तरीका है। एक काम करते हैं, पहले तो पॉप करते हैं, नहीं चलिए स्टैश करते हैं, ठीक है। तो अभी एक स्टैश हो गया होगा, Git stash लिस्ट करते हैं, एक स्टैश हो गया, कुछ और भी चेंज करते हैं, एलएस करते हैं। अब मान लीजिए मैं सपो not found dot H T M L में चेंज करना चाहता हूँ, nano not found dot H T M L, not found लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ है, मैं लिख देता हूँ नॉट फाउंड पेज, ठीक है। वाई सेव किया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Git स्टेटस करते हैं, यहाँ पर चेंज आ रहा है। अब देखिए मैं दोबारा से स्टैश करता हूँ, ठीक है। अब Git stash लिस्ट करते हैं अगर, तो देखो दो स्टैश आ गए, ठीक है। तो आप अगर अब Git stash पॉप करेंगे तो ऑब्वियसली लास्ट स्टैश्ड चेंज आएगा, समझ रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मान लीजिए आप कोई पर्टिकुलर स्टैश्ड चेंज चाहते हैं, जैसे मान लीजिए ये वाला पुराने वाला जो हमारा होम डॉट एच टी एम एल में था, तो उसका भी तरीका है Git stash अप्लाई, ठीक है। Git stash अप्लाई, अगर देखिए मैं ऐसी चला दूंगा इसको Git stash अप्लाई, तो क्या होगा, लास्ट कमिट जो है वो अप्लाई हो जाएगा, ठीक है, यानी कि लास्ट स्टैश चेंज जो है वो अप्लाई हो जाएगा। और खास क्या है इसमें, यहाँ पे देखो पॉप नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि ये स्टैश लिस्ट में रहेगा हमारा, ठीक है, अप्लाई भी हो जाएगा एंड स्टैश लिस्ट में रहेगा भी। करके देख लेते हैं एक बार, देखो चलाया मैंने, not found dot H T M L में चेंज हुआ है, समझ रहे हैं। और अगर मैं Git stash लिस्ट करता हूं तो देखो दोनों चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है। फिर से एक बार इसको स्टैश कर लेते हैं, स्टैश लिस्ट किया, अच्छा तो गड़बड़ हो गई, दो चेंजेस हो गए हैं स्टैश्ड, लेकिन हमें पता है सेम है, स्टैश वन एंड स्टैश टू, ठीक है। तो हम क्या चाहते हैं, मान लीजिए हम चाहते हैं कि इसको डिलीट करना, ठीक है। तो Git stash drop and then इसको चिपका दिया एज इट इज, ये कॉपी करिए एंड ये पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। ड्रॉप हो गया स्टैश। अब स्टैश लिस्ट करेंगे तो दो स्टैश आ रहे हैं हमारे, ठीक है। अगर आपको पूरी लिस्ट ही क्लियर करनी है मान लीजिए, तो आप चला सकते हैं Git stash क्लियर, ठीक है। अब देखिए सब कुछ क्लियर हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आईडी आ रही थी, है ना, ये लास्ट कमिट आ रहा था, इसका कुछ मतलब बनता नहीं है। तो एक काम करते हैं, अच्छा ब्रांच कौन कौन सी है अभी ये देख लेते हैं। Git ब्रांच मास्टर में है, तो एक काम करते हैं एलएस कर लेते हैं एंड दो फाइल्स में चेंज करते हैं, ठीक है। Nano about dot H T M L, इसमें बॉडी से पहले लिख देते हैं बाय, ठीक है, बहुत बढ़िया। और क्या करते हैं, nano home dot H T M L and यहाँ पे होम पेज हटा देते हैं एंड हाई लिख देते हैं, ठीक है। चलिए सेव हो गया। अब अगर मैं Git स्टेटस करता हूँ तो दो चेंजेस आ रहे हैं, about dot H T M L and home dot H T M L में। अच्छा, अब मान लीजिए मुझे कुछ काम है, दूसरी ब्रांच में कुछ काम है, मुझे स्विच करना है, ठीक है, एंड मैं श्योर हूं कि यार होम डॉट एच अगर मैं ले जाऊंगा साथ में तो कॉन्फ्लिक्ट्स आएंगे। सिर्फ मेरे को home dot H T M L को ही स्टैश करना है, about dot H T M L ना भी करूं चलेगा, ठीक है। यानी कि अगर कोई एक फाइल ही आपको स्टैश करनी है तो कैसे करेंगे? अगर मैं Git stash लिखता हूं तो सारे हो जाएंगे स्टैश। तो आप क्या करेंगे, Git stash, ठीक है, हाइफन हाइफन मतलब बताऊंगा क्या होता है, and then home dot H T M L. अब देखिए अगर मैं Git स्टेटस करता हूँ, Git स्टेटस, तो देखो about dot H T M L अभी वर्किंग डायरेक्टरी में है, लेकिन अगर मैं Git stash लिस्ट करूंगा तो यहाँ पर पहुंच गया होगा हमारा क्या, home dot H T M L, ठीक है। अब ये सिंटेक्स क्या है, git stash hyphen hyphen home dot H T M L, ठीक है। ये तो अब फाइल का नाम है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं ये, लेकिन ये क्या है, डबल हाइफन, ये बेसिकली एक सेपरेटर का काम करता है, ठीक है। सेपरेट किसको, ब्रांच को एंड होम को। हम देखेंगे कि Git stash ब्रांच करके भी होती है कमांड, तो git stash branch then branch का नाम आएगा, ठीक है। एंड अगर हमने directly home dot H T M L लिख दिया उस केस में तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, बताऊंगा, इसीलिए यहाँ पे सेपरेटर लगाया हुआ है, ठीक है। चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हमें पता चल गया है कि हाँ अगर एक फाइल को स्टैश करना हो तो कैसे कर सकते हैं। अब देखिए Git stash पॉप कर लेते हैं, ठीक है। अब Git स्टेटस किया मैंने, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हो गया है। अब देखो git stash hyphen home dot H T M L hyphen hyphen home dot H T M L, यहाँ पे ना हम मैसेज भी दे सकते हैं, जरूरी नहीं है कि हाइफन हाइफन के साथ ही दो, वैसे भी दे सकते हो, लेकिन हम मैसेज भी दे सकते हैं यहाँ पे माइनस एम होम चेंजेस कुछ भी लिख दीजिए, ठीक है। तो देख रहे हो सेपरेटर आ गया है कि हाँ भाई जितने भी हमारे ऑप्शंस थे होम ने दे दिए हैं एंड अब हम फाइल देंगे, तो यहाँ पे सेपरेटर यूज हो रहा है, काम में आ रहा है, ठीक है। तो git stash minus m home changes, देखो अब अगर मैं Git stash लिस्ट करता हूँ, ये बहुत यूजफुल है, तो देख रहे हो होम चेंजेस यहाँ पे आ गया है, नाम के साथ आ रहा है, यही हमें चाहिए, ठीक है। लास्ट कमिट से क्या मतलब है, लास्ट कमिट को कैसे हम यूज करेंगे, मान लीजिए हमारे दस स्टैश चेंजेस हैं तो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो माइनस एम ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं एक और कर लेता हूँ, Git stash Git स्टेटस करते हैं about dot H T M L है। अच्छा तो मैं क्या करना चाहता हूँ, अब इसको भी स्टैश कर लेते हैं, Git stash माइनस एम। अब तो एक ही है तो फाइल की जरूरत नहीं है, फाइल के नाम की ना, यहाँ पे लिखते हैं अबाउट, ठीक है। अब Git stash लिस्ट करेंगे तो नाम के साथ आएगा ना, मीनिंगफुल चीज है। अब देखो अबाउट होम चेंजेस, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं Git stash अप्लाई करना चाहता हूँ। अगर मैं देखो अप्लाई करूंगा, मास्टर में करना है मान लीजिए, ठीक है, तो कोई आईडी दूंगा, अप्लाई जो है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं पहले देखना चाहता हूँ, तो उसके लिए git stash show and then stash की आईडी हमारी, तो देखो यहाँ पे लिखा गया है about dot H T M L, changes थे, ये चेंजेस थे, है ना। अगर आपको चेंजेस देखने हैं तो ऑप्शन दे दीजिएगा पी, तो ये देख रहे हो यहाँ पे एग्जैक्टली चेंज आ गया कि आपने क्या चेंज किया था उस पर्टिकुलर स्टैश में, ठीक है। Git stash पॉप करते हैं, pop and git stash pop, ठीक है। अब एक चीज करता हूँ, देखो मैं Git ऐड कर देता हूँ home dot H T M L को, एंड अब अगर हम Git स्टेटस करते हैं तो देखो स्टेजिंग एरिया में home dot H T M L आ गया है, अनट्रैक्ड है अबाउट। अब मैं स्टैश करता हूँ तो देखो क्या होगा, Git स्टेटस, देख रहे हो स्टेजिंग एरिया वाला भी स्टैश हो गया है, अनट्रैक्ड वाला भी स्टेज, देख रहे हो दोनों स्टैश्ड हो गए हैं, ठीक है। एंड देन अगर मैं पॉप करता हूँ, पॉप किया, अब दोनों हो गए हैं अनट्रैक्ड। तो इसके लिए क्या करना है कि सर मेरे को सिर्फ अनट्रैक्ड चेंजेस ही स्टैश करने हैं, जो ऐड हो रखे हैं ना वो नहीं करने हैं। तो उसके लिए क्या है, Git stash कीप इंडेक्स, ठीक है। अब देखेगा Git स्टेटस किया मैंने तो home dot H T M L stash नहीं हुआ है, जस्ट अनट्रैक्ड वाला स्टैश हुआ है, ठीक है। स्टैश पॉप कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, Git स्टेटस कर लिया, ठीक है। एक काम करते हैं, एक नई फाइल क्रिएट कर लेते हैं, टच टेम्प, ठीक है, टेम्परेरी फाइल फालतू की। Git स्टेटस किया तो देखो ये क्या है, ये ट्रैक्ड फाइल है, समझ रहे हैं, home dot H T M L में ट्रैक्ड, मैं इसे अनट्रैक्ड कर रहा था, ये ट्रैक्ड फाइल है, है ना। चेंजेस जो है वो स्टेजिंग एरिया में नहीं करें, लेकिन टेम्प जो है ये अनट्रैक्ड फाइल है, यानी कि Git को इसके बारे में पता ही नहीं है, एक बार भी हमने इसको स्टेजिंग एरिया में डाला नहीं है, कमिट नहीं किया, ठीक है। फिर से बोल रहा हूँ, ये क्या है, अगर हम कोई चेंज करते हैं तो वो चेंजेस अनट्रैक्ड एक तरह से, समझ रहे हो, फाइल तो अनट्रैक्ड नहीं है, यहाँ पर फाइल ही अनट्रैक्ड है, ठीक है। अब देखिए, देख लेते हैं क्या बिहेवियर है। अगर मैं Git stash करता हूँ एंड देन मैं Git स्टेटस करता हूँ, देखो टेम्प जो हुआ है ना वो स्टैश नहीं हुआ है, यानी कि अनट्रैक्ड स्टैश नहीं हुआ है। आप कर सकते हो कैसे, पहले तो आप पॉप कराओगे, है ना, एक साथ ले जाने के लिए, एंड मैं करता हूँ यहाँ पे git stash include hyphen hyphen include, tab दबा दिया मैंने, एंटर किया। अब देखो Git स्टेटस करता हूँ तो टेम्प भी अब स्टैश हो गया, समझ रहे हो, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एंड देन आप पॉप कर लीजिए, आपका काम खत्म हो गया है तो, ठीक है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, वीडियो दोबारा से देख लीजिए एक बार, है ना, टू एक्स करके, क्योंकि बहुत सारी कमांड्स हो गई। एक बार वीडियो देख लीजिए एंड अपने नोट्स बनाइए ऊपर ऊपर से कि हाँ फलाना ये ढिमकाना है, ठीक। एंड अगर आपने नोट्स बना लिए हैं तो शेयर भी कर दीजिएगा, है ना, दूसरे लोग भी पढ़ लेंगे। मैं पिन कमेंट में डाल दूंगा, हो सकता है कोई शेयर करे फ्यूचर में, तो मैं पिन कमेंट में डाल दूंगा।